Hello everyone, welcome to Cherry Aspirants. तो Jharkhand BEd की काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी और बच्चों को फर्स्ट अलॉटमेंट फर्स्ट काउंसलिंग के थ्रू अलॉटमेंट लिस्ट जारी हो चुका है। यानी उन बच्चों को जिन्होंने first round of counselling complete करा है उन लोगों को BEd College अलॉट हो चुका है, वो जाके एडमिशन कराने लगे हैं। ये एडमिशन का जो डेट है दोस्तों, मैं आपको बता दूं 21 दिसंबर से शुरू हुआ है और 25 दिसंबर तक लास्ट डेट है। ठीक है, ये कोई ऑफिशियली नहीं है, बट प्रभात खबर, दैनिक भास्कर और हिंदुस्तान में, दैनिक जागरण में, ये सब में 25 दिसंबर बोल रहे हैं, क्योंकि ranchiuniversity से ओरली बोला गया है कि हाँ 25 दिसंबर के आसपास इनका डेट है। तो ये चीज़ इनका ऑफिशियल नहीं है, बट ऑफिशियल किसी भी तरह का ये जो आप देख रहे हैं होम पेज में, ठीक है, काउंसलिंग का होम पेज में, उसमें किसी भी तरह का कुछ नहीं दिया हुआ है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Semi Govt. Bed College के बारे में जानेंगे कि Semi Govt. Bed College कितने CML Rank तक मिला है। अगर आपको प्राइवेट BEd College अलॉट हुआ है और हर बार आप मन में सोच रहे हैं कि सेमी गवर्नमेंट मिलना चाहिए था और आपका रैंक दोस्तों 3000 से ज़्यादा, ठीक है, और सात दस हज़ार से कम के आसपास है, तो आपको सेमी गवर्नमेंट मिलने के पूरे चांसेस है। ठीक है, क्योंकि 3000 से नीचे वाले बच्चों को गवर्नमेंट कॉलेज मिला हुआ है। ठीक है, जो कि मैंने पिछले वीडियो में कराया था। अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और पिछले वीडियो जाके देख ले। चार गो जो गवर्नमेंट कॉलेज है हमारे झारखंड में, उन्हों मैंने CML Rank दिखाया था कि कितने CML Rank तक बच्चों को गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। तो अभी के वीडियो में हम लोग देखेंगे सेमी गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में कि कितने रैंक तक सेमी गवर्नमेंट मिलेगा। तो मैं फ़िलहाल सबसे पहले मैं ranchiuniversity के डोरंडा कॉलेज में जाऊंगा। डोरंडा कॉलेज का प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट देखूंगा कि वहां पर कितने बच्चों को मिला है। तो ये देखिए यहाँ पर डोरंडा कॉलेज लिखा हुआ है। मैं ranchiuniversity में आ गए हैं हम और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करा और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कि जितने सारे बच्चों ने यहाँ पर डोरंडा कॉलेज फिलअप किया था चॉइस फिलिंग में, उन सब सारे बच्चों में जिसका सबसे पहला रैंक है वो है 150 CML Rank 150। तो 150 से शुरू हो रहा है। ठीक है, इस कॉलेज के लिए BC1 कैटेगरी का था ये, लेकिन इसका जो चॉइस फिलिंग हुआ है यानी इसको जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो ओपन के थ्रू हुआ है। ओपन के थ्रू का मतलब है दोस्तों पूरी तरह से जनरल के लिए हुआ है। अब इस तरह से यहाँ पर गया हुआ है और 40 आप देखेंगे सीरियल नंबर पर तो आपको ओपन वहाँ तक यानी जनरल को सीट मिले हुए हैं। तो यहाँ देखिए ये 40 है सीरियल नंबर और यहाँ पर कितना है सोलह सौ अड़सठ CML Rank तक इनको अलॉट हुआ है। अगर आप EWS कैटेगरी में जनरल में बिलोंग करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि EWS कैटेगरी में जनरल में 8325 रैंक तक मिला है। मैंने अभी आपको बताया कि 10 से 15 हज़ार तक रैंक तक भी आपका अगर रैंक है और आप सेमी गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हैं तो 101% आपको मिलेगा। देखिए EWS कैटेगरी में यहाँ पर जनरल होने के बावजूद इनको 8325 रैंक पर डोरंडा कॉलेज मिल गया। डोरंडा का कॉलेज काफ़ी अच्छा है, BEd College के में काफ़ी बच्चों ने इसे पसंद करा था। चॉइस फिलिंग में भी इसका बहुत सारा नंबर्स ऑफ चॉइस फिलिंग हुआ था।
अगर आप देखिए एससी के अकॉर्डिंग तो एससी का सबसे लास्ट कटअप जो गया है दोस्तों CML का वो 6702 है। तो ये बहुत ही एक सोचने वाली बात है कि देखिए EWS का जो कट ऑफ है वो एस एस टी से एससी से भी ज़्यादा जा रहा है। यानी कहने का ये मतलब है कि EWS में बच्चे 8000 रैंक में भी आपको इनको डोरंडा कॉलेज यानी सेमी गवर्नमेंट अलॉट हो रहा है, बट एससी कैटेगरी में 6700 ही हो रहा है। तो मैं बता दूं कि आपका जो अगर जनरल से हैं आप, और अगर आप जनरल कैटेगरी में होने के साथ साथ EWS में आते हैं तो ज़रूर ये सर्टिफिकेट बनाएं और अपना फ़ायदा लें। जब तक सरकार इसको क्या बोलते हैं आपको बेनिफिट दे रही है तो क्यों ना इसकी बेनिफिट लिया जाए, ठीक है। तो अच्छा खासा यहाँ पे कॉलेज अलॉट हुआ है। अगर एसटी की बात करें दोस्तों तो आप देख के दंग रह जाएंगे कि कितना सेमी गवर्नमेंट कॉलेज में लास्ट गया है। देखिए ये एसटी कैटेगरी में सेमी गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है, एसटी कैटेगरी में, और यहाँ पर दिया हुआ है 6999, मतलब 7000 रैंक। तो आप देख सकते हैं कि EWS category से भी कम, यानी सबसे ज़्यादा अगर किसी को रैंक में मिला है और सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिला है तो EWS category को। BC1 की अगर बात करें दोस्तों तो BC1 में लास्ट गया है दो हज़ार एक सौ, दो हज़ार अट्ठाईस रैंक, तो बहुत ज़्यादा नहीं गया है, यहाँ पर देख सकते हैं इतना रैंक में तो गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाते हैं। उसके बाद अगर हम देखें BC2 की बात तो BC2 में गया है दो हज़ार एक सौ उनचास। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा कौन कैटेगरी दिक्कत में आया तो जनरल कैटेगरी जो प्योर जनरल है जिसका EWS नहीं है, और BC1 और BC2 category, ठीक है, ये आया। और जो उसका जनरल और EWS है उसने तो बाजी मार ली, आपने देखा भी इस वीडियो में। तो इस तरह से हम लोग अब इसके बाद आएंगे झारखंड के जो टॉप मोस्ट गवर्नमेंट कॉलेज आते हैं, जो कि आपका विनोबा भाई यूनिवर्सिटी में चतरा कॉलेज चतरा माना जाता है। बहुत सारे बच्चे विनोबा भाई यूनिवर्सिटी या डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी, पहले हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, कहीं कि रांची कॉलेज में बहुत लोग डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में लेना चाहते हैं, तो हम लोग पहले उसको देख लेते हैं। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी जिसे रांची कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है, वो 150 रैंक से शुरू हुआ है दोस्तों। और इसका जो कट ऑफ गया है ओपन के थ्रू यानी जनरल के थ्रू, वो गया है आपका, ठीक है, यहाँ देखिए 40 तक जाएगा ये, तो 40 सीरियल नंबर तक ये ओपन के थ्रू इसको एडमिशन हुआ है और इसका गया है 1668। तो इतने रैंक में आराम से गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। अगर ये बच्चे यहाँ पर एडमिशन नहीं कराता है और इनको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो सेकेंड राउंड तक मेरे ख्याल से इनको रुकना चाहिए, ठीक है। तो फिर इसके आगे जस्ट आते हैं तो EWS category में अगर देखें तो 10 सीट EWS से रहती है और यहाँ पर लास्ट EWS है और 8325 EWS category में बच्चों को CML rank पर ये डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी जो कि ऑटोनॉमस है, इसका सारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप सब खुद करता है, ठीक है। तो अच्छा कॉलेज में से एक है, बट हाँ अटेंडेंस का थोड़ा सा है, अटेंडेंस करना ही पड़ता है, तो इसीलिए इस एडमिशन इसमें एडमिशन कराने से पहले थोड़ा सोच लें। उसके बाद फिर आते हैं नीचे, ऐसे सब में अटेंडेंस देना पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं कि नहीं देना पड़ता, क्योंकि आप कॉलेज जाएंगे तो अटेंडेंस तो बनाना ही पड़ेगा, आपको पढ़ना ही पड़ेगा। छः हज़ार सात सौ दो रैंक है किसका, एससी कैटेगरी का, ठीक है। उसके जस्ट नीचे अगर आप आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा एसटी कैटेगरी में सबसे लास्ट जो कटअप गया है दोस्तों, ये डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी का, वो छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे CML Rank है, ठीक है। इसको अभी हमने छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे, सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे देखा, वहाँ पर देखा। जस्ट इसके नीचे आएंगे हम लोग तो आपको देखने को मिलेगा बी सी टू कैटेगरी में दो हज़ार एक सौ उनचास रैंक तक गया है। तो आपने यहाँ पर देखा दोस्तों कि किस तरह से डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में जो CML Rank है वो कैसे गया, ठीक है। तो ये आपने देख लिया डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी का था। और इसका क्योंकि देखिए यहाँ पर ये मैंने यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करा तो यहाँ पर एक ही कॉलेज आएगा क्योंकि ये ऑटोनोमस है इसीलिए। अब हम लोग चलते हैं डायरेक्ट विनोबा भाई यूनिवर्सिटी की ओर, जो हम लोग देखेंगे विनोबा भाई यूनिवर्सिटी में चतरा कॉलेज चतरा और संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग। तो सबसे पहले हम लोग संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग ही चलते हैं, ठीक है। संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग में अगर आप देखें तो संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग यहाँ से आ गए। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि कितने रैंक तक इसको गवर्नमेंट कॉलेज में क्या सेमी गवर्नमेंट मिला है। तो यहाँ पर आप देखिए 320 CML Rank से ये शुरू हुआ है, ओपन के थ्रू बुक हुआ है यानी जनरल के थ्रू। और लास्ट अगर आप सीरियल नंबर 40 में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ सीरियल नंबर 40 पे कि इसको कितना रैंक है, 732 रैंक पर संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग मिला है। तो देखिए आप ऑन एन एवरेज अगर आप देखें दोस्तों तो S C E W S category में यहाँ पर भी देखिए 4700 रैंक के आसपास ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में इनको लास्ट मिला हुआ है। यहाँ देखिए 4620 रैंक पर CML Rank पर ई डब्ल्यू एस में मिला हुआ है। तो संत कोलंबस कॉलेज में थोड़ा सा कम ही रैंक पर मिला है क्योंकि ये अच्छे कॉलेज में से एक माना जाता है हजारीबाग का, ठीक है। और बहुत सारे लोग उधर रहना पसंद इसलिए करते हैं क्योंकि वहाँ कंपटीशन का माहौल है, थोड़ा बन रहा है, काफ़ी अच्छे से पढ़ाई लिखाई होती है उधर, इसीलिए। एससी कैटेगरी की देखें तो एससी कैटेगरी में 6000, इधर देखिए छः दो हज़ार पाँच सौ सत्तर रैंक तक CML Rank तक हुआ है। और अगर आप एसटी कैटेगरी में देखें दोस्तों तो एसटी कैटेगरी में आप आएंगे तो लास्ट में देखिएगा आपको यहाँ पर बारह हज़ार छियासठ, ठीक है, बारह हज़ार छियासठ CML Rank तक इनको अलॉट हुआ है। तो अभी मैंने बताया कि अगर आपका दस के से लेके टेन के से लेके ट्वेंटी के के आसपास है तो आपका CML Rank, तो आपको सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। ट्वेंटी के सॉरी मतलब फिफ्टीन के, ट्वेल्व से फिफ्टीन के तक आसपास है तो आपका क्या मिल सकता है, सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। तो इनको मिला हुआ है, देख ले सकते हैं। यहाँ हम अगर आते हैं तो बीसी, यहाँ बीसी टू कैटेगरी में आठ सौ पैंसठ गया है लास्ट CML Rank. तो यहाँ पर बीसी वन और बीसी टू कैटेगरी के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा CML Rank नहीं जा पाया और उन्हें लगभग लगभग सीटें नहीं मिल पाई। यानी अगर हम देखें B C one B C two category में तो मैक्सिमम यहाँ पर हम देख रहे हैं बारह सौ से लेके पंद्रह सौ रैंक लास्ट गया है, ठीक है, एकदम लास्ट आठ सौ नौ सौ हज़ार इसी के अंतर्गत है, ठीक है, मैक्सिमम पंद्रह सौ के अंदर ही सबको मिला है। लेकिन वहीं अगर आप S T S C O B C को एस टी एस टी को देखें तो आठ हज़ार के आसपास रैंक है, एस सी को देखें तो छः हज़ार चार हज़ार के आसपास है, ई डब्ल्यू एस को देखें तो आठ हज़ार के आसपास है और जनरल को देखें तो चार सौ पाँच सौ या ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार तक है। इसके बाद हम लोग आएंगे दोस्तों यही विनोबा भाई यूनिवर्सिटी में चतरा कॉलेज चतरा की ओर। तो चतरा कॉलेज चतरा दो तीन नंबर में ही था, ठीक है, यहाँ पर आ गए हम लोग। अब चतरा कॉलेज चतरा में आप देखेंगे कि काफ़ी बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया था इस कॉलेज को, जिसमें से दो सौ चालीस CML Rank वाले का फर्स्ट नंबर में नाम है, ओपन के थ्रू बुक हुआ है। और जस्ट इसके नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर चालीस नंबर में देखने को मिलेगा, ठीक है, सीरियल नंबर चालीस में कि कितना कटअप गया है उसके अकॉर्डिंग। तो उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ का मतलब एक हज़ार नौ सौ बासठ, sixty two C M L rank जिसका है उसको चतरा कॉलेज चतरा मिला है। तो ये बच्चे अगर नहीं भी एडमिशन कराएंगे और गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग हजारीबाग के लिए रुकेंगे तो हो सकता है उनको क्या बोलते हैं सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में मिल जाता है, क्योंकि फिफ्टी परसेंट सीटें ही बुक हो पाती है, फिफ्टी परसेंट सीटें बच जाती है। और अगली बार बहुत सारे लोग नहीं भरते काउंसलिंग, क्योंकि हर बार वो लोग पैसा खर्चा नहीं करना चाहते, इसीलिए नहीं भरना चाहते। जस्ट इसके नीचे आते हैं टी डब्ल्यू एस कैटेगरी में सात हज़ार एक सौ सैंतालीस रैंक तक मिला है, ठीक है, काफ़ी बड़ा रैंक है। और एस सी कैटेगरी की अगर बात करें तो एस सी कैटेगरी में आपको दोस्तों देखने को मिलेगा चार हज़ार एक सौ बारह रैंक, ठीक है। और एस टी कैटेगरी में देखें तो एस टी कैटेगरी में सबसे लास्ट जो कट ऑफ गया है वो है आपका कितना, देखिए एस टी कैटेगरी में तेरह हज़ार दो सौ तिरानवे रैंक तक गया है। और B C one B C two category में बहुत दिक्कत है, आप देख रहे हैं, देखिए चौबीस सौ बत्तीस रैंक, मतलब एस टी एस सी और ई डब्ल्यू एस का वो एक चौथाई भी नहीं है, ठीक है। और जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो आपको देखने को मिलेगा बी सी टू कैटेगरी का। तो बी सी टू कैटेगरी में जो कट ऑफ गया है CML Rank के अकॉर्डिंग पच्चीस सौ पंद्रह यानी दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह CML Rank वाले बच्चों को यहाँ पर अलॉट किया गया है बी सी टू कैटेगरी में। और एक लास्ट बचता है दोस्तों आर एस पी कॉलेज झरिया। तो आर एस पी कॉलेज झरिया के लिए हम बी बी एम के यू के साइट में जाएंगे, विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी। तो विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी सबसे ऊपर में ही है। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो कॉलेज में R S P college Jharia R से शुरू होगा, आर एस पी कॉलेज यहाँ तक आ गया। और ये सेमी गवर्नमेंट में है कॉलेज, बहुत अच्छे कॉलेज में से एक है विनोद विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी का। और यहाँ आप देख सकते हैं कि एक सौ सड़सठ जिसका रैंक है CML Rank, उन्होंने यहाँ पर चॉइस फिलिंग कराया और उनको मिला भी है, ठीक है। वो चाहे तो गवर्नमेंट ले सकते थे बट यहाँ पर उन्होंने लिया है। तो कितना अच्छा कॉलेज में से एक है ये विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी का। तो अगर आप देखें कि इसका लास्ट कटअप जो जनरल का कितना गया है तो चालीस नंबर में आप देखेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा दो हज़ार छः 633 CML rank तक इसको गवर्नमेंट कॉलेज यानी semi government college RSP college Jharia मिला है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में गया है 12,309 रैंक, ठीक है। और अगर आप एससी की बात करें तो एससी का जो last cut off CML rank है वो गया है, देखिए दोस्तों, ग्यारह हज़ार एक सौ फिफ्टी नाइन, वन फिफ्टी नाइन। और जस्ट इसके नीचे आएंगे एसटी कैटेगरी में, तो एसटी कैटेगरी में आप देखेंगे तो जो लास्ट गया है वो तेरह हज़ार चार सौ दो रैंक तक, ठीक है। और इसके बाद जब आएंगे आप B C one B C two category में तो इसमें बहुत दिक्कत है, यानी दो हज़ार सात सौ संतानवे रैंक ही CML Rank जा पाया, ठीक है, और सीटें फुल होने लगी। बी सी टू कैटेगरी में दोस्तों, बी सी टू कैटेगरी में आपका चार हज़ार छः सौ उनचास रैंक है, ठीक है। ये सीरियल नंबर पचहत्तर तक यहाँ पर भरा हुआ है, मतलब अभी भी पच्चीस सीटें खाली है। ऐसा क्यों है कि वो हो सकता है वो पचहत्तर सीटें पर ही इस बार आ, क्या वो सीट में पचहत्तर सीटों पर ही कॉलेज एडमिशन लेना चाहती है, उन्होंने पचहत्तर सीटें ही प्रोवाइड करी है ranchiuniversity को, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, या किसी कारणवश यहाँ पर डिटेल में हंड्रेड तक नहीं गया है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। हमने देख लिया कि किस तरह से Semi Govt. College में कितना CML Rank तक सीटें बुक होती है। अगर आप चाहें और आपका रैंक दो हज़ार से तीन हज़ार के बीच में है तो आप सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए आप रुक सकते हैं ताकि आपको गवर्नमेंट मिले, ठीक है। और अगर आपका दस हज़ार से पंद्रह, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार रैंक तक है और अगर आपको प्राइवेट BEd College मिला है तो आप Semi Govt के लिए नेक्स्ट काउंसलिंग के लिए रुक सकते हैं। काहे कि प्राइवेट में जब लेना ही है तो फिर प्राइवेट में बाद में भी ले सकते हैं, क्यों ना एक बार Semi Govt के लिए ट्राई किया जाए, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। तब तक के लिए मस्त रहिए, खुश रहिए, धन्यवाद।